जय श्री महाकाल। कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है Khao Khilao Khush Raho. आशा करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो चलिए आज बनाते हैं 10 मिनट में फटाफट आलू पराठा और आलू मटर टमाटर की सब्जी वाली थाली। चावल तो मैंने एक्स्ट्रा बना लिया था। तो आज हमारे घर पे मौसी आ रही थी मेरी, तो मैंने उन्होंने बोला कि उनको खाने थे आलू मटर टमाटर की सब्जी और आलू का पराठा। तो मैंने सोचा 10 मिनट में फटाफट अब क्या ही बनाऊँ। तो मैंने आलू उबाल लिया फटाक से और इनको मैं यहाँ साइड में छील लेती हूँ। और मैंने चावल धोकर टोप में चढ़ा दिया था। आप चाहिए तो कुकर में भी चढ़ा सकते हो, मतलब कुकर में भी काफ़ी लोग चावल बनाते हैं। मैं ज़्यादातर टोप में बनाना पसंद करती हूँ। तो मैंने टोप में चावल चढ़ा दिया, धीमी आंच कर दी है। हमारा साइड में चावल होता रहेगा और हम आलू को छील कर रख लेंगे। तो मैं यहाँ पर आलू छील रही हूँ। तो ये थोड़ा छोटी भी है साइज़ में, बड़ी भी हैं। एक्चुअली ये हमारे खेत की आलू है। तो ज़्यादातर हमारे यहाँ सब्जियाँ जो है खेत की ही होती हैं, क्योंकि मेरा मतलब मेरे खेत में सब कुछ होता है लगभग। तो ये आलू खेत की है, तो छोटी है बड़ी भी है। तो मैं इसमें से ही थोड़ा आलू निकाल लूँगी सब्जियों के लिए, और जो आलू बची हुई है तो मैं उनको ऐसे हाथ से मैश कर रही हूँ। आप चाहिए तो इसको और भी चीज़ों से मैश कर सकते हो, मतलब कि कटोरी के सहारे से, ग्लास के सहारे से मैश कर सकते हो। मैंने हाथ से मैश किया है। और साइड में हम देख लेंगे अपना चावल जो हमने चढ़ाया हुआ था धीमी आंच पे, इसको हम चला लेंगे और ढक्कन से ढक के एकदम धीमी आंच कर देंगे। थोड़ा सा धीमी आंच पे भी होने देंगे। और हम आलू में डालेंगे अब नमक। मैंने एक छोटा चम्मच नमक डाला है, छोटा चम्मच मैंने हल्दी डाला है, थोड़ा सा गरम मसाला डाला है। छोटे चम्मच से मैंने आधा चम्मच गरम मसाला डाला है और उसी छोटे चम्मच से मैंने आधा अमचूर पाउडर डाला है। और मैंने डाला है हरा धनिया बारीक कट करके एकदम। और हरे धनिए की चटनी बनाई थी मैंने पहले दिन, मतलब दो दिन पहले बनाई थी, तो फ्रीज़र में रखी थी, तो मैंने वो चटनी भी थोड़ा सा ऐड कर दी। मैंने सोचा स्वाद बहुत अच्छा आएगा इससे। और मैंने डाला है अचार का मसाला, जो कि हमारे घर पर ही बना था अचार, उसका मसाला मैंने डाल दिया। इनको अच्छी तरह मैंने मिला लिया है और हमारा चावल बन गया है साइड में। इसको मैं हम उतार देंगे, नीचे रख देंगे और चढ़ाएंगे कढ़ाई। कढ़ाई गरम करेंगे और अब हम सब्जियां बनाएंगे। तो हम डालेंगे कढ़ाई में तेल, गरम हो जाएगा। मैंने सरसों का तेल यूज़ किया, आप कोई भी तेल ले सकते हो। तो तेल गरम हो जाएगा तो हम इसमें डालेंगे मेथी और प्याज और मिर्ची का तड़का लगाएंगे। तड़के को हम लाल करेंगे। तो यहाँ पे हमने इसको लाल करना है, तो इसको धीमी आंच पे छोड़ दिया है। साइड में हम लेंगे एक छोटा चम्मच नमक और गरम मसाला और थोड़ी सी हल्दी। ज़्यादा मसाले मैं यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि मेरी मौसी बहुत कम तीखा खाती हैं।
आप चाहिए तो और भी मसाले ऐड कर सकते हो। और आपको मसालों का घोल बनाना है, थोड़ा सा पानी डालना है, इनको अच्छी तरह मिक्स करना है, उसके बाद ये मसाले आपको तड़के में डालने। ऐसा करने से ना सब्जी में बहुत अजब गजब का स्वाद आता है। आप चाहिए तो ट्राई करके देखो मेरे कहने पे, आप खुद आके मुझे बोलोगे कमेंट में कि बहुत अच्छी सब्ज़ी बनी थी। इनको मिला देंगे तड़के में, उसके बाद अच्छी तरह भुनेंगे दो मिनट के लिए। उसके बाद हम इसमें डालेंगे मटर। मैंने एक छोटी कटोरी मटर ली थी और दो बड़े साइज़ के टमाटर कट किए थे। तो मैं यहाँ पे बना रही हूँ ये सब्ज़ी, कम से कम चार लोग हमारे यहाँ खाएँगे ये, तो मैं चार लोगों के लिए बना रही हूँ। अगर आपको और क्वांटिटी चाहिए और लोगों के लिए बना रहे हो तो आप बढ़ा सकते हो। तो मैंने टमाटर डाल दिया था और इनको दो मिनट ढककर पकाया था। हमारा टमाटर अच्छी तरह गल गया है। आपको चाहिए ना तो आप और भी ज़्यादा गला सकते हो टमाटर, मैंने ज़्यादा नहीं गलाया था। उसके बाद हम इसमें डालेंगे आलू, जो हमने साइड में आलू बचाई थी ना उसको हम फोड़ लिए थे, उसको हम यहाँ पे डाल देंगे और इनको अच्छी तरह मिक्स करेंगे, खूब अच्छी तरह मिला देंगे। मिलाने के बाद हम इसमें डालेंगे दो बड़े गिलास गर्म पानी। याद रहे आपको डालना है गर्म पानी, और वो भी दो बड़े गिलास, ताकि एक गिलास पानी आपका सब्जियाँ पकने में जल जाएगा तो एक गिलास पानी का लगभग बच जाएगा, तो उससे सब्ज़ी बहुत अच्छी बनेगी। तो हम यहाँ दो बड़ा, दो बड़े गिलास पानी डाल दिए हैं और इनको ढक देंगे, तेज़ आंच करेंगे। और ये देखिए हमारा एक बड़ा गिलास लगभग पानी हमारा जल चुका है, यानी कि सब्ज़ी पक चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे हरा धनिया, जो हमने बारीक कट करके रखा हुआ था। ये हमारी सब्ज़ी बन गई है। और यकीन मानिए ये सारा मैंने खाना सिर्फ 10 मिनट में बनाया है और मैंने शूट भी किया है, मैंने कुछ भी गैप नहीं किया था बीच में, एक साथ ही सब कुछ किए। तो कैसा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो सब्ज़ी बन गई है, अब हम आटा गूँथ लेंगे। तो मैंने यहाँ पर आटा लिया है, मैंने थोड़ा ही आटा लिया क्योंकि मैंने ऑलरेडी बता रखा है कि ये मैं चार लोगों के लिए बना रही हूँ। तो मैंने थोड़ा सा आटा लिया है, इसको मैं गर्म पानी से गूँथ रही हूँ। गर्म पानी से गूँथने से क्या रहता है कि मतलब आटा बहुत ही सॉफ्ट सॉफ्ट रहता है और ना आपको बहुत ही अच्छे से ये बेलने होता है। और गर्म पानी से गूँथने से जब आलू आप बीच में रख के इसकी स्टफिंग करोगे ना तो आलू एकदम अच्छे से आटे में चिपक जाती है, तो पराठा हमारा कम फटता है। तो ये भी ट्राई कर सकते हो आप। और नहीं तो चाहिए तो ना, अगर आप आलू का पराठा बना रहे हो तो आलू फ्राई करके काफ़ी लोग बनाते हैं, तो अगर आप आलू फ्राई कर रहे हो तो आपको उसमें तेल कम डालना है फ्राई करते टाइम, तो इससे भी जो हमारा पराठा हम बेलते हैं ना तो वो फटेगा नहीं। कुछ लोग होते हैं कि आलू फ्राई करते टाइम उसमें ज़्यादा तेल डाल देते हैं, तो उससे हमारा जो पराठा हम बेलते हैं ना तो वो बहुत फटता है, क्योंकि उसमें तेल ज़्यादा रहता है ना आलू में, इसलिए। तो आपको तेल कम डाल के फ्राई करना है आलू को। अगर आप ऐसे बनाओगे तो भी कम फटेगा। अगर आप जैसे मैं बना रही हूँ आलू को मैश करके सारे मसाले वगैरह आप ऐसे हाथ से मिला के आलू की स्टफिंग रख दें बीच में और ये आटा इस तरह से गूँथें यानी कि गर्म पानी से, तो फिर भी आटा जो हमारे पराठे रहेंगे वो फटेंगे नहीं। अभी मैं आपको बेल के भी दिखा दूँगी।
तो ये देखिए मैंने यहाँ पे आटा गूँथ लिया है लगभग, थोड़ा बाकी है अभी, मैं और गूँथती हूँ इसको। तो इसको ऐसे ही हम हल्के हाथों से, हल्के हाथों से नहीं, थोड़ा हार्ड हम इसको गूँथेंगे ताकि ये फटाफट हो जाए और हमें जल्दी सब तैयारी करनी है, वरना मौसी जी हमारी आ जाएँगे और बोलेंगे बेटा तुमने तो अभी कुछ बनाया भी नहीं और मुझे तो बहुत ज़ोरों की भूख लगी है। तो मुझे जल्दी जल्दी फटाफट करना था सब कुछ। तो मैं ये आटा गूँथ रही हूँ। और आप लोग बताइए मेरे यूट्यूब चैनल पर कौन-कौन देख रहे हैं वीडियो और कहाँ से देख रहे हैं आप लोग, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और आपका, आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा, आपका एक कमेंट मुझे ना मोटिवेट करता है कि मैं आगे भी ऐसे ही वीडियोस बनाती रहूँ। तो आप प्लीज़ कमेंट करके मुझे मोटिवेट करते रहिएगा और सपोर्ट ऐसे ही करते रहिएगा, अपना साथ बनाए रखिएगा। और अब देखिए हमारा आटा गूँथ गया है। तो अब हम इसकी छोटी-छोटी चकई कर लेंगे, लोइयाँ पहले कट कर लेंगे छोटी-छोटी, उसके बाद हम इसकी चकई करेंगे बिल्कुल इस तरह से ऐसे। फिर हम इसकी चकई करके हल्के हाथों से पूरी के आकार में पहले बेलेंगे हम इनको, ये देखिए इस तरह। फिर हम इसमें रखेंगे अपनी आलू जो हमने ऐसे बनाकर रखी थी स्टफिंग के लिए, तो हम इसमें बीच में रख देंगे, ये देखिए ऐसे रख देंगे। और इनको हल्के हाथों से हम मोड़ लेंगे, इस तरह मैंने मोड़ लिया यहाँ पे। और इनको हम थोड़ा सूखा आटा लगाएंगे दोनों साइड से और हम हल्के हाथों से बेलेंगे, एकदम हल्के हाथों से बेलना है। देखिए हमारे पराठे बहुत कम फटे हैं, तो मैंने यहाँ साइज़ में इसको थोड़ा छोटा ही बेला है और आप इसको चाहिए तो और बड़ा बेल सकते हो, तो आपको थोड़ा आटा ज़्यादा लेना होगा बस। तो मैंने यहाँ पर एक साइड इसको सेक लिया, हल्का सेका है और उसके बाद हम इसमें लगा रहे हैं सरसों का तेल। आप चाहिए तो बटर लगा सकते हो, रिफाइंड लगा सकते हो, आपकी चॉइस के अनुसार है। तो मैंने यहाँ पर सरसों का तेल लिया है क्योंकि मैंने ऑलरेडी बताया हमारे घर पर सब कुछ खेत से होता है, तो हमारे खेत में सरसों भी ज़्यादातर उगाई जाती है, तो हम घर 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 का सरसों का तेल ही यूज़ करते हैं लगभग। तो मैंने यहाँ पर सरसों का तेल दोनों साइड में लगा दिया है। और मैंने ना यहाँ पे कल दाल की जो कलछी आती है उससे यूज़ नहीं किया, चम्मच भी यूज़ नहीं किया मैंने ना, ये चावल के पलटे से इसको तेल को लगाया है। इससे क्या रहता है, ताव तेल भी कम लगता है और हम सब तरफ तेल लगा सकते हैं ऐसे, और सेक भी सकते हैं दबा के पराठे को इस तरह। बिल्कुल मैंने इसको उलट पलट के दोनों साइड अच्छी तरह सेक दिया है और अभी और भी सेकना है ताकि ये थोड़ा क्रिस्पी हो जाए और हर तरफ सिक जाए और खाने में भी बहुत अच्छा लगे। तो ये पराठा हमारा तैयार हो गया। ऐसे ही मैं अपना सारा पराठा बना लूँगी बिल्कुल इस तरह से। देखिए एकदम लाल हो गया है, क्रिस्पी भी हो गया है, बहुत ही अच्छा लग दिख रहा है और लगे भी लगेगा भी खाने में शायद। अभी तो मैं खा नहीं रही हूँ। तो ये हो गया बन के तैयार।
अब हम ऐसे ही सारे पराठे अपने सेक लेंगे और ये हमारी थाली बनकर तैयार है। बिल्कुल दस मिनट के अंदर मैंने सारा खाना बनाया है। सारा मतलब कुछ ज़्यादा नहीं बनाया, सिर्फ आलू मटर टमाटर की सब्ज़ी, चावल और आलू का पराठा। चावल तो मैंने एक्स्ट्रा बना लिया था, मौसी जी की फरमाइश थी आलू का पराठा और आलू मटर टमाटर की सब्ज़ी। तो कैसी लगी आज की रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। राधे राधे।